हमें अपने भाइयों को समझाना है कि भाई हम क्यों कर रहे हैं, क्यों हम वर्गीकरण के खिलाफ हैं, क्यों हम क्रीमी लेयर के खिलाफ हैं। मेरा बाप भी जज, मैं भी जज, मेरा बेटा भी जज, क्या उनके लिए क्रीमी लेयर लागू नहीं है?
कि ये जो लोग जनरल कैटेगरी के हैं वो अपने अपने पदों से इस्तीफा दे देना। डी वाई चंद्रचूड़ साहब तो क्रीमी लेयर से आते हैं, ये खन्ना साहब भी क्रीमी लेयर से आते हैं। क्रीमी लेयर सिर्फ फ्रॉड है, धोखा है, इसलिए बिल्कुल भी क्रीमी लेयर नहीं। और कोई भी व्यक्ति ये कहता है ना मैं टैलेंट से आया हूँ, वो तो सबसे बड़ा फ्रॉड है। इसका तो डेटा निकालो कि ये लोग जो नौकरियां खा जाते हैं, जो गायब हो जाती हैं, ये बैकलॉग कहाँ से क्रिएट हो गया, इसके लिए कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी।
अब हमने गटर ही साफ करने हैं, मरना है गटर में, बच्चों को पढ़ाना नहीं है, और हमें ये कहना बोला दादा हम तो ये कमाएंगे, ऐसे कमा खा लेंगे, तो ऐसे आगे नहीं बढ़ते। सबसे पहली जो समस्या है वो पढ़ाई की है। अपने बच्चों को पढ़ाओ, कंपटीशन लड़ाओ उनको, उनको तैयार करो उसके लिए। भले ही आप एक रोटी कम खा लो, लेकिन उनको पहले उस लायक बनाओ तो वो कंपटीशन करें। मेरा जो समाज है हरियाणा में, हम अति वंचित में आ रहे हैं, और जो वाल्मीकि वाली जो कैटेगरी है हम उसमें आ रहे हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मैं इसका वर्गीकरण का विरोध कर रहा हूं। और मैं राष्ट्रीय सामाजिक न्याय कीर्ति मंच का राष्ट्रीय महासचिव हूं, और उसकी हैसियत से हमारे एडवोकेट महमूद प्रसाद साहब उसके हमारे चीफ पैटर्न हैं, उनके सहयोग से अभी हमने सभी जितनी भी सरकारी संस्थाएं हैं, प्राइवेट सेक्टर एंटरप्राइजेज हैं, सभी को हमने चिट्ठी लिखी है और उसमें ये लिखा है कि भाई आपके यहाँ जो भी एम्प्लॉई हैं उसमें आप परसेंटेज बताइए हमें कि आपके यहाँ कितने एस सी के हैं, कितने एस टी के हैं, कितने माइनॉरिटीज़ के हैं और किस किस पोस्ट पे हैं, class wise
O B C.
S C, S T, O B C और माइनॉरिटीज़। हर एक पोस्ट के लिए डायरेक्टर कितने हैं, सेक्रेटरी कितने हैं, आपके जो असिस्टेंट डायरेक्टर कितने हैं, क्लरिकल स्टाफ कितना है, सिक्योरिटी में कितने हैं, हमने सभी का डाटा मांगा है। उसके बाद हमें डाटा मिलेगा तब हम उसमें और कार्रवाई करेंगे कि हम हमारा मेन डाटा लेने का मतलब ये है कि हम उसमें फिर प्राइवेट सेक्टर में भी रिजर्वेशन मांगेंगे, और अगर हम उसमें सफल हो जाते हैं हम सरकार के ऊपर भी दबाव बनाएंगे अपनी संस्था के मार्फत, भाई जो है प्राइवेट संस्था के लिए भी रिजर्वेशन के लिए आप जो कानून लेकर आओ इस तरह का। और अगर हमें क्योंकि सरकारी नौकरियां तो बची ही नहीं है अभी, सरकारी नौकरियां नहीं बची हैं अभी। जो लेटरल एंट्री वाला आया है, सरकार कितनी चालाक है, इकतालीस एंट्रीज निकाली है, लेकिन इकतालीस एंट्रीज अगर वो एक इकट्ठे निकालते तो उनको रिजर्वेशन छः छः एस सी को देनी पड़ती, तीन एस टी को देनी पड़ती और बारह ओ बी सी को देनी पड़ती। लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने डिपार्टमेंट वाइज निकाली, एक पोस्ट इसमें, दो पोस्ट इसमें, तीन पोस्ट इसमें, ताकि हमारे जैसे लोग उसको चैलेंज भी ना कर सके, भाई एक पोस्ट है, पहली पोस्ट तो जो है जो रोस्टर वाला सिस्टम है उसके मुताबिक। तो ये भी एक हमारे साथ में धोखा है। मैं पुनः अपने समाज के लोगों से ये हाथ जोड़कर विनती करता हूं, कल के भारत बंद में पूर्ण सहयोग करें। और ये भी मेरी रिक्वेस्ट है कि जो हमारे भाई जो इसका विरोध कर रहे हैं, जो इसके समर्थन में भी आ रहे हैं कि भाई हम इसका समर्थन करते हैं, उनके साथ में भी बहुत प्यार से उनको समझाएं और उनके साथ में उसको प्रोत्साहन सुना ले, क्योंकि उनकी अलग मांग है, हमारी अलग मांग है। हमें अपने भाइयों को समझाना है कि भाई हम क्यों कर रहे हैं, क्यों हम वर्गीकरण के खिलाफ हैं, क्यों हम क्रीमी लेयर के खिलाफ हैं। सुप्रीम कोर्ट खुद कहती है कि भाई वर्ग क्रीमी लेयर होना चाहिए। मैं ये पूछना चाहता हूँ, सुप्रीम कोर्ट में मेरा बाप भी जज, मैं भी जज, मेरा बेटा भी जज, क्या उनके लिए क्रीमी लेयर लागू नहीं है? उनके लिए भी लागू होना चाहिए। सबसे पहले तो हमें अपने घर को ठीक करना चाहिए। केवल कानून बना के और पब्लिसिटी करने के लिए आम जनता में मेरे भाइयों में जो झगड़ा करवाने की जो साजिश है, मैं इसकी घोर भर्त्सना करता हूँ, निंदा करता हूँ इसकी। और अपने समाज के सारे भाइयों से, S C S T O B C से रिक्वेस्ट कर, माइनॉरिटी से रिक्वेस्ट करता हूँ, भारत बंद का शांतिपूर्वक कानून के मुताबिक इसका जो विरोध करें और कानून को अपने हाथ में ना लें, कोई दंगा फसाद ना होने दें। हमारे बीच में कुछ ऐसे तत्व भी आएंगे जो कि इसको फेल करने के चक्कर में रहेंगे, उनकी वीडियो बनाएं और हम उनका जो है कानूनी रूप से हम उनकी मदद करेंगे।
एक जनरल कैटेगरी में भी क्रीमी लेयर होनी चाहिए। डी वाई चंद्रचूड़ साहब को, संजीव खन्ना जी को और जो जो लोग बनते हैं उनको अपने पदों से इस्तीफे दे देने चाहिए ना, अगर क्रीमी लेयर का कॉन्सेप्ट है कोई तो। ये बात भी मैं कहना चाहता हूँ कि ये जो लोग जनरल कैटेगरी के हैं वो अपने अपने पदों से इस्तीफा दे देना। डी वाई चंद्रचूड़ साहब तो क्रीमी लेयर से आते हैं, ये खन्ना साहब भी क्रीमी लेयर से आते हैं, क्योंकि इनके चाचा जी भी थे, सुप्रीम कोर्ट में जज थे, हालांकि वो ईमानदार जज थे और उन्होंने काफ़ी मजबूत फैसला लिया था। ये खन्ना साहब तो कभी वो फैसला ऐसा ले नहीं पाया आज तक अपने चाचा जी के बराबर, लेकिन क्रीमी लेयर में तो हैं, ये इस्तीफा दे दें दोनों। तो एक लीड बाय एग्जाम्पल होता है ना। हमारे देश की जितने भी जो जनरल कैटेगरी के मंत्री हैं, सेक्रेटरी हैं, वो सब इस्तीफा दे दें, वो सब तो क्रीमी लेयर में आ गए ना। तो वहाँ नहीं, क्रीमी लेयर सिर्फ फ्रॉड है, धोखा है, इसलिए बिल्कुल भी क्रीमी लेयर नहीं। और कोई भी व्यक्ति ये कहता है ना मैं टैलेंट से आया हूँ, वो तो सबसे बड़ा फ्रॉड है। जो जनरल कैटेगरी का ये व्यक्ति कहता है मैं टैलेंट से आता हूँ, उनमें एक आध परसेंट टैलेंटेड लोग होते हैं, वो दूर से पहचाने जाते हैं, ये बात तय है, वो दूर से पहचाने जाते हैं। देखिए आरक्षण मैंने आपको यही बताया ना, सबसे भी उससे भी महत्वपूर्ण बात मैंने आपको बताई कि सीटें तो खाली पड़ी हैं। अब जो ये बदलिया साहब ने चिट्ठी लिखी है, जो सरकार सारे देश में जितनी भी सरकारें हैं वो सब मिलके उतनी नौकरियां नहीं दे पाएंगी अगर आप लोग हमारे आंदोलन में मदद करो कि प्राइवेट सेक्टर में इतनी करोड़ों नौकरियां बाकी हैं हमारी, जो बैकलॉग की करोड़ों नौकरियां बाकी हैं सरकार में, वो लेने के लिए आंदोलन करो ना, नौकरियों की कमी नहीं पड़ेगी। अब जो है आपने ये रोस्टर सिस्टम पूछा, रोस्टर सिस्टम ये है कि सौ सीटें हैं सपोजिंग, उसमें से पंद्रह जो पद निकलेंगे उसमें से पहला नंबर किसका आएगा, ये है ना सौ सौ पद हैं जैसे, तो सौ में से पंद्रह शेड्यूल कास्ट कम्युनिटी के लिए रिजर्व्ड हैं, तो सबसे पहला नंबर किसका आएगा, ये है महत्वपूर्ण बात। उसके लिए बेईमानी भरा सिस्टम है। हमारा ये कहना है अगर ईमानदारी से होता तो, अब जैसे चालीस का एग्जाम्पल इन्होंने दिया, अभी चालीस सीटें इन्होंने एक साथ नहीं निकाली हैं। जनता क्या सोच रही है, चालीस लेटरल एंट्री मिलेंगी, चालीस, अब सैकड़ों डिपार्टमेंट है, हजारों डिपार्टमेंट में एक एक करके एक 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 जगह हर जगह नौकरी आ जाएगी, कौन लेगा? क्या है, पहले जनरल कैटेगरी वाले लेंगे, किसी के हाथ में कोई नौकरी नहीं आएगी। जब पंद्रह लोगों के हाथ में एक नौकरी नहीं आ रही, यही तो पीड़ा है। इसीलिए कोई भी व्यक्ति किसी भी बड़े पद पे क्यों नहीं पहुंच पाया कि पंद्रह का ग्रुप एक नौकरी नहीं ले पा रहा, अब दो का, एक का, जीरो पॉइंट वन परसेंट वाले का कभी वो एक नौकरी ले पाएगा जिसकी संख्या भी एक परसेंट नहीं है, जिसकी संख्या भी तीन परसेंट नहीं है, जब पंद्रह परसेंट मिलके एक नौकरी नहीं ले पा रहा है। ये है इसकी बुनियाद जो मैं आपको समझा रहा हूं।
मतलब रोस्टर में पहली।
रोस्टर का रोस्टर का मतलब ये है, मैं बता देता हूँ कि पहली तीन सीटें जाएंगी जनरल की, चौथी आएगी ओ बी सी की, सातवीं एस सी की आएगी और पंद्रहवीं एस टी की आएगी।
हाँ। हाँ।
तो हमारा अगर वो इतनी शुभचिंतक हैं तो सबसे पहली पोस्ट हमें देना, सब
हाँ।
आएगी नहीं ना कभी, आएगी नहीं कभी,
सबसे पहले हमें दे, सबसे पहले एस सी एस टी को दे। पहले तीन पोस्ट जनरल को जाएंगी, फिर ओ बी सी को। हमारा एस सी का नंबर सातवें पर आएगा, एस टी का बारह पंद्रहवें के नंबर आएगा।
क्योंकि हम पंद्रह परसेंट
अगर अगर वैकेंसी पांच ही है तो फिर तो नंबर ही नहीं आएगा।
आए वही तो ये ये लेटरल एंट्री वाला यही तो है ना,
कभी नहीं आएगा।
हाँ।
मैं पांच नहीं, मैं बता रहा हूँ ना, एक ही नौकरी है और वो पंद्रह के हाथ में नहीं आ रही थी,
एक ही है।
हाँ।
तो ये एक परसेंट वाले कैसे ले लेंगे?
तो जो इसका सम्मान कर रहे हैं वो इस बात को क्यों नहीं समझ रहे हैं, इस फैसले का जो लोग सम्मान कर रहे हैं?
नहीं, सम, अगर वो समझदार, उनको ये बात सम, खुद ही कह रही है ना जजमेंट, वो बहुत पिछड़ गए हैं। इसी उनके पिछड़ेपन का जिसकी जिम्मेदार सरकार है, अगर ईमानदारी से देखिए ये पंद्रह परसेंट नौकरियां मिल रही होती, पंद्रह परसेंट भी मिल रही होती, तो क्या वाल्मीकि समाज के लोग वंचित रह जाते? बिल्कुल नहीं रहते। जब मिली ही पांच परसेंट है, दस परसेंट तो खाली जाती है ना हमेशा, इसीलिए बाकी लोगों का नंबर नहीं आया। इसके लिए कोई जजमेंट नहीं आई, इसके लिए कोई इन्वेस्टिगेशन करने के लिए इस पूरी जजमेंट में भी नहीं भेजा गया। कोई बोला है कि इसका तो डेटा निकालो कि ये लोग जो नौकरियां खा जाते हैं, जो गायब हो जाती हैं, ये बैकलॉग कहां से क्रिएट हो गया, इसके लिए कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी।
और सुप्रीम कोर्ट तो ये कह रहा ना कि क्रीम खा के लोग क्रीम ले लाए, ये जो इसमें कुछ लोगों को।
मैं मैं वही तो कह रहा हूं ना, कौन क्रीम खा गया?
हाँ।
क्रीम क्या, अभी तो मट्ठा भी पड़ा है वहां पे, दस, दस सारा मट्ठा क्रीम दूध।
कह रहे हैं चमार जाटव खा के सारी cream S C S T में।
मैं जब क्रीम खा गए, ये मैं यही तो कह रहा हूं आपको, क्रीम तो जब खाएंगे जब दूध खत्म हो। दूध तो पड़ा है अभी, खूब क्रीम निकालो, दस किलो दूध पड़ा है, पांच किलो ही तो खा गए, पांच किलो ये देखिए दूध से ही बनती है ना सब चीजें, दस किलो दूध तो जनरल कैटेगरी वाले पी रहे हैं रोज।
हाँ, हमारा एस सी एस टी का।
हाँ हाँ आपका S C S T S C S C का, एस टी का अलग, और पांच किलो दूध जो है, पंद्रह किलो दूध में से पांच किलो दूध जो भी समाज के खा गए, ये दस किलो दूध को नहीं देखना, ये दूध दूध नहीं है, वो पांच किलो दूध ही है जिसमें से हमें आ, अपना हिस्सा और लेना है।
हाँ, ये तो पानी मिला के पी रहे हैं फिर सारे एस सी एस टी वाले पाँच किलो।
ये पानी इनको मिल कर रहा है,
हाँ,
नहीं
मैं ये कह रहा हूं इनके हाथ तो एक बूंद आ गई तो बस वो उसको मिल गई, और ये जो पूरा का पूरा पीपा भरा रखा है उसकी तरफ देख ही नहीं रहे, वो जो हमारा है, जिस दिन पीपे की तरफ देखना शुरू कर दिया। और ये जिम्मेदारी सबसे ज्यादा उनकी है जो पांच पांच परसेंट के लोग हैं जिनको नौकरियां मिल गई हैं, कि वो बाकी सबकी लड़ाई आगे रखे। तो मैं ये एक कमी तो मानता हूं, जो समाज ये पांच परसेंट समाज में जिन जिन के हाथ में थोड़ी ज्यादा नौकरियां आ गई हैं, उनकी ये जिम्मेदारी थी कि वो इस बात को इंश्योर करते कि पंद्रह परसेंट की पंद्रह परसेंट नौकरियां सबको मिलें, फिर ये लड़ाई का सवाल ही नहीं पैदा होता। दूध तो पड़ा है अभी और लड़ रहे हैं हम अपने जो, जो
नहीं नहीं नहीं
दूध कहाँ पड़ा उसे तो जनरल वाले ले गए ना सारे।
ना पड़ा है ना वो ले जा नहीं। एक और बात मजेदार मैं बता दूं, वो जनरल वाले ले जा ही नहीं सकते, वो चुरा सकते हैं, ले जा नहीं सकते।
क्यों, एन एफ एस क्या है सर, वही तो है वो।
वो चुराना है, वो डकैती है, वो तो यहां रखने का था, वो कभी इस्तेमाल नहीं हो सकता। वो दूध सड़ तो जाएगा, खाली पड़ा रहेगा, इस्तेमाल नहीं हो सकता वो दूध। ये क्या किया है, वो दूध चुरा के पी रहे हैं जनरल कैटेगरी के लोग। वो जो चोरी का दूध है वही रोकने का काम जो है ये पांच परसेंट लोगों को करना चाहिए था, जो नहीं किया। ये ये जिम्मेदारी आज भी है। अगर हम ये दस किलो दूध रोज का हम अगर छीन के चोरों से जनरल कैटेगरी वाले अगर हमारे समाज के सामने रखेंगे तो किसी को दूध के बारे में सोचने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, सबको दूध मिलेगा।
एक बात और मैं मैं कहना चाहूंगा, ये ये कह रहे हैं कि भाई जो जाटव समाज है, जो ऊंचे ये है, ये मलाई खा गए। पिछले सत्तर साल से रिजर्वेशन है पंद्रह परसेंट है, आज तक केवल पांच और सात परसेंट ही पोस्ट क्यों भरी गई है? वो आठ परसेंट जो बची उनको वाल्मीकि मेरे भाइयों को दे दो, हमें दे दो, क्योंकि मैं भी उसी कैटेगरी का हूँ, हमें दे दो ना आठ, जो आठ परसेंट जो बची हुई है उनको दे दो, अगर तुम इतने हितैषी हो तो। ये उनका मानना जब रहता है कि जब पंद्रह परसेंट सीटें हैं, पंद्रह की पंद्रह परसेंट सीटें भरी जाती, अब भाई इनका इतना कोटा है, सारा भरा हुआ है, और इसमें जो वाल्मीकि समाज का इनका जो वंचित वर्ग का जो नहीं आ पाया, जब तो उनकी दलील थी।
ये जो दो सौ ढाई सौ लोग हैं पूरे देश भर में जो इस फैसले का समर्थन कर रहे हैं, इनको कैसे समझाया जाए, इनका क्या इलाज है?
नहीं, ये दो सौ ढाई सौ से ज़्यादा है, ऐसा कहना गलत, उचित उचित नहीं होगा, ये उचित नहीं है बिल्कुल।
ज्यादा है,
दो सौ ढाई सौ ही है सर।
नहीं नहीं ज्यादा है।
नहीं नहीं नहीं, उचित ऐसी बात ऐसा कहना उचित नहीं होगा।
क्योंकि अगर ये दूध का बंटवारा ठीक से कर लिया गया तो दूध
सर आपके पड़ोस में भी तो बैठे हैं, ये तो समर्थन में उनमें से ही देखिए सर।
नहीं है ना समर्थन में,
कौन बैठे?
ना मतलब उसका विरोध कर रहे हैं ना फैसले का ये।
हाँ कर रहे हैं, फिर भी मैं बता रहा हूँ कि जो बात सच्चाई है उससे हमें
हाँ
नहीं, मैं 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 इसलिए विरोध, हालांकि मैं जो मेरे जो लोग हैं मेरी कैटेगरी वाले वो इस, इसका जो है समर्थन कर रहे हैं,
मुंह नहीं मोड़ना चाहिए, क्योंकि
हाँ।
लेकिन मैं विरोध कर रहा हूं
क्योंकि ये समझते हैं इस बात को।
क्योंकि मुझे मालूम है कि इसका जो क्या क्या होने वाला है इसका।
अच्छा, आप भी क्रीम खाए हुए हैं क्या?
नहीं ना, मैं अति वंचित में हूं, मैं, ये मेरे पास चार्ट है,
अच्छा।
इनके हाथ में भी दूध नहीं आया कभी भी।
ये मैं अति वंचित में हूं, लेकिन उसके बावजूद भी मैं इसका जो है विरोध कर रहा हूं वर्गीकरण का।
देखो, लेकिन ये कहना मुनासिब नहीं है कि दो ढाई सौ लोग हैं, लोग ज़्यादा हैं, लेकिन वो गुमराह हैं क्योंकि उनको समझ में नहीं आ रहा कि हमारी चोरी कौन कर रहा है।
लोग ज्यादा हैं,
वो अपने भाई बहनों से की तरफ नाराज़गी जो जाहिर कर रहे हैं, वो नाराज़गी हमें सही तरीके से समझा के नाराज़गी जहाँ होनी चाहिए नाराज़गी को वहीं ले जाना है, ये हमारा एंडेवर रहना चाहिए। वो भी लोग अच्छे लोग हैं, पावरफुल लोग हैं, बलशाली लोग हैं, लेकिन इसीलिए हम उनसे रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि अपना गुस्सा शांत कीजिए। हम लोग आपके साथ बैठ रहे हैं, बैठेंगे, बात करेंगे, समझाएंगे, और अगर आप हमें समझा दोगे कि नहीं हम गलत हैं तो हम आपके साथ खड़े होंगे। लेकिन आप कम से कम लॉजिकली, अभी जब शांत हो जाएगी बात दो चार दिन में, तो आप लॉजिकली समझो बात। दूध पड़ा है, दूध को चुराने नहीं देना है, दूध हम सबके लिए बहुत है।
लेकिन सर वो तो मिठाई बांट रहे हैं, नौ नौ बास कूद रहे हैं, वो तो बड़ी खुशी मना रहे हैं सर जंतर मंतर पर।
मिठाई तो मिठाई तो जेब से जा रही है ना उनके,
अज्ञानता है,
हाँ
मिली थोड़ी है, दूध मिला नहीं, अभी दूध पीने को तो मिले। मैं यही कह रहा हूँ ना, अब आने वाले दिनों में, हफ्तों में, महीनों में ये पिक्चर बिल्कुल क्लियर हो जाएगी। इसीलिए जो हम लोग ये इस जजमेंट का विरोध कर रहे हैं, उनको बहुत शांति से अपने लोगों को प्यार से ट्रीट करना है, समझाना है।
समझा समझाना है
अभी क्लियर हो जाएगी ना बात। ये भी लेटरल एंट्री में एक सीट दे दी मोदी जी ने, अब तो एक सीट दे दी, ये अभी भी कुछ एकता है, इसलिए लेटरल एंट्री वापस हो गई, वरना सारी चालीस की चालीस गई थी, वही दस किलो दूध हमारा गया था।
हाँ,
सर आपसे सवाल है मेरा सर, जो वो युवक आए हैं उस समाज से, वो कह रहे हैं कि अब हमें मौका मिलेगा, हम पढ़े लिखे हैं, हम जो है आगे पहुंचेंगे, अफसर बन जाएंगे हम।
दस किलो यहाँ तो पंद्रह किलो जा रहा था।
उनको मौका अभी तक किसने रोका था?
सर ये सवाल करते हैं तो लड़ने को आते हैं वो लोग।
उन्होंने, मैं कह रहा हूं ना, अभी तक कुछ नहीं था। ये तो नहीं था ना कि भाई जाटव समाज के लिए दस परसेंट जाटव समाज आएंगे। जो पढ़ा है, जिसने अपना जो पहले वाला धंधा जो हमारा था, अब हमने गटर ही साफ करने हैं, मरना है गटर में, बच्चों को पढ़ाना नहीं है, और हमें ये कहना बोला दादा हम तो ये कमा ऐसे कमा खा लेंगे, तो ऐसे आगे नहीं बढ़ते। सबसे पहली जो समस्या है वो पढ़ाई की है, अपने बच्चों को पढ़ाओ, कंपटीशन लड़ाओ उनको, उनको तैयार करो उसके लिए, भले ही आप एक रोटी कम खा लो लेकिन उनको पहले उस लायक बनाओ तो वो कंपटीशन करें।
हाँ
अब दस परसेंट रिजर्वेशन मान लो कर, जैसे मेरा हरियाणा की बात आती है, दस परसेंट कर दिया वाल्मीकि समा, समाज के लिए उनके लिए, अगर वो बच्चे पढ़ेंगे ही नहीं तो क्या होगा फिर? वही बात है कि भाई इसमें तो योग्य नहीं है, बैकलॉग कर दो।
भाई मैं बदरिया साहब को फिर रोकना चाहता हूं, क्या ऐसा कभी भी हुआ कि सीटें खाली नहीं थी?
हुआ ही नहीं ऐसा हमेशा। मैं वही वही मैं पहले क्या
अरे सर, चमार जाटों ने मौका नहीं लेने दिया
ना
मैं वो
ओबीसी में,
ना एक मिनट, यही मैं कह रहा हूँ, ऐसा
किस
ओबीसी पर चमार आ रहा है
मैं मैं पूरे समाज से, पूरे देश से हाथ जोड़ के माफी मांगूंगा अगर मुझे ये बता दें कि किसी एक जगह, किसी एक वक्त, किसी एक साल ऐसा था जब शेड्यूल्ड कास्ट कम्युनिटी की नौकरियां खाली ना हो।
नहीं
एक समय तो ऐसा बता दें कि पूरी भर गई हो सीटें, एक समय सिर्फ।
सर। संघर्ष तो वो भी करते हैं सर, आपसे सवाल है, संघर्ष वो भी करते हैं, सुबह उठते हैं, पूरी देश की सफाई करते हैं।
तो जब सीटें हैं,
मोदी जी ने कहा था दो हज़ार चौदह में कि जब भी सफाई कर्मी सीवर में उतरता है तो उससे आध्यात्मिक सुख की अनुभूति होती है।
मोदी जी को भी आध्यात्मिक सुख की अनुभूति करानी है रोज।
मो, मो, मोदी जी को मोदी जी को मोदी जी की बातों में जो है कहने के बात और है, प्रैक्टिकल कुछ और है। अगर मोदी जी रहते तो उनको कम से कम रेगुलर नौकरी दे दो। जो उनको ठेके पे क्यों लगा रहे हो? ठेकेदारी प्रथा की जो रखा है उसको खत्म कर दो पहले।
सर उन्हें पैर धोए थे सफाई कर्मियों के।
वो केवल दिखावा था, छलावा था वो
अगर वो आध्यात्मिक सुख प्राप्त करना चाहते हैं तो दिल्ली में ही, उनको कहीं ज़्यादा दूर जाने की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, दिल्ली में ही ये कार्य जो है आज भी फिजिकली लोगों को गटर में उतर के गटर साफ करने पड़ रहे हैं। तो ये आध्यात्मिक सुख मोदी जी के लिए दिल्ली में ही अवेलेबल है, जब चाहें जब ले लें।
वो कर ले, वो कर ले।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।